जैमसी की परमेशर आप शली को आशिष दे मैं बचन पढ़ता हूँ बजन सैंक का उनीश का एक से लेकर नौ तक में पढ़ता हूँ संकत के दिन एहवा तेरी सुन ले याकुब के परमेशर का नाम तुझे उचे इस्थान पर न्यूत करे वे पवित्र स्थान से तेरी सहायता करे और सियोन से तुझे संभाल ले वे तेरे सव अनवलियों को इस्मरन करे और तेरे हों बलियों को गरहन करे वे तेरे मन की इच्छा पूरी करे और तेरी सारी युक्ती को सफल करे तब हम तेरे उधार के कारण उचे स्वर से हरसित होकर गाएंगे और अपने परमेश्वर के नाम से जंदा करेंगे यहोवा तुझे मुमागा वर्दान दे अब मैं जान गया कि यहोवा अपने अविश्वक्त का उधार करता है वे अपने दाहिने हाथ के उधार करने वाले प्राकर्व के अपने पवित्र स्वर्ग पर सितुन कर उसे उत्तर देगा किसी को रथों का और किसी को घोडों का भरुसा है परन्त हम तो अपने परमेश्वर एहवा ही का नाम लेंगे तो वे जुक गए और गिर गए परन्त हम उठे और सीधे खड़े हैं हे एहवा बचा ले जिस दिन हम पुकारे तो महराजा हमें उत्तर दे ये परमेश्वर का बचन दिया गया है ये दाउद के द्वारा ये दिया गया है और लिखा है कि प्रम परदान बजाने वाले के लिए दाउद का बजन ये दाउद का बजन है और लिखा है बीजय के लिए प्राटना हम जब निराश में होते हैं परसान में होते हैं तो इसके लिए प्राठना बताया गया है कि बीजय के लिए प्राठना यहां पर लिखा कर अगर हमको बीजय प्राठ करना है यहां पर लिखा है कि अब मैं जान गया कि यहवा अपने अभिशिक्त का उधार करता है वे अपने दाहिने हाथ के उधार करने वाले प्राकव के अपने पवित्र स्वर्ग पर से सून कर उत्तर देगा कि परमेश्वर के जो अबशिक्त हैं, जो परमेश्वर के जो अबशिक्त किये हैं, जो परमेश्वर के उदार प्राप्त किया है, जो परमेश्वर को अपने जीवन में गरहन करके उदार करता कि रूप में जो स्विकार किया है, यहां पे लिखा है कि प्राकर्म से अपने प जब हम डिफ्रेशन में आते हैं किसी भी परतानी में आते हैं परमेश और हमारा उत्तर देता है यहां पहले वचन में लिखा है संकच के दिन एहोगा तेरी सुन ले संकच के दिन परमेश और हमारी प्रांटना को सुनता है यहां पर लिखा गया है और लिखा है कि किसी को रत परसानी में आते हैं इनके पास दोड़ते हैं, जैसे रतों और घोड़ों को बताया जाता है कि उम्मेन मुख चीज वो माना जाता है, रतों गया, घोड़ा हो गया, इस सब मुख चीज माना जाता है कि कोई जरूरत पड़ता है, अगर समझ लो कहीं जाना है, अगर समझ लो क बचल लिखा हुआ है पुराने जमाने में अगर कहीं जाना था तो क्या करते थे रतों का घोडों का सहारा लेना पड़ता था लेकिन जो है उस समय में जो है रतों का घोडों का सहारा लेकर के वहां पर लिखा है कि किसी को रतों का और किसी को घोडों का भरोसा है उस समय में स अपने परमेश और एहवा ही का नाम लेंगे। हम देखते हैं कि इन दिनों में परमेश और जो है सब के जीवन में कार्या करना चाहते हैं। हम उठे और सीधे हो गए। जो नहीं विश्वास करते हैं जो नहीं मात गिर जाते हैं वो जुग जाते हैं। जो यहवा पर भरोसा रखते हैं जो संकट के दिन यहवा मेरी सुन ले। के परमेश और का नाम तुझे इस थान पर न्यूक्त करें। कि तब अन्य बली को इस्वरन करें और तेरे हम बली को ग्रहन करें। वह तेरे मन की इच्छा पूरी करें। और यहां पर लिखा है। हे होवा पचाले, जिस दिन हम पुकारें तो महराजा हमें उत्तर दे। परमेश और को जब हम पुकारेंगे, यहां पर लिखा है कि महराजा को जब हम पुकारेंगे तो हमें उत्तर जरूर देंगे। इन दिनों में मेरे प्रियों इस वीडियो के दोड़ा जितने भाई बैन इस वीडियो को देख रहे हैं परमेश्वर को कुकारने पाए परमेश्वर हमारा उत्तर देगा परमेश्वर हमारी प्रात्ना को सुनकर अंसुना नहीं करेगा परमेशवर अमरी प्राटना को सुनेगा, उत्तर देगा हरंदकार की सकती, हर बीमार की सकती, जो है परमेशवर उनसे हमको अलग किया है, उनसे बचाएगा भी, हरंदकार की सकती से बचाएगा, हर बीमार की सकती से हमें बचाएगा, परमेशवर आपको भी बचाएगा, प् मुशीवत का दिन जब आता है मनुश्यों को सब लोगों को तो रथों का घोडों का भरोसा है लेकिन हमारा और आपका भरोसा किसके उपर है प्रभु एशुमशी के उपर भरोसा है इन दिनों में इतने विश्वाशी भाई भैन है प्रभु एशुमशी के उपर भरोसा करने पाएं परमेशोर आप सभी को छुड़ाएंगे हो हर मुशीबस ते छुड़ाएंगे हर परिसानी ते छुड़ाएंगे हम सुचते हैं कि हमारे आने वाले समय में हमारी परिस्तिती कैसी रहेगी जब परमेशोर के ऊपर छोड़ दीजिए परमेशोर हाथ पकड़ की चलाने वाला परमीशोर है, हम बताना चाहते हैं कि बचन के आधार पे परमीशोर में बने रहें, परमीशोर जो है, हाथ पकड़ के चलाएगा, और कभी न छोड़ने वाला, कभी न त्यागने वाला परमीशोर है, हम को जो है, उसे इस्थान पर खड़ा किया है, हम कभी न डंग मग हम कभी निरास नहीं होंगे, हर एक अबस्ता में परमिश और आपको हमको चलाएंगे, कैसे भी किन परसानी हो, हर एक चीज की दंगी में परमिश और हमको चलाएंगे, हम प्राथना करते हैं, कि इन दिने हम पे लिखा है, यह हुआ पचाले, जिस दिन हम पुकारे, तो बचाएंगे, अगर हमारे बीच में परिशानी आ भी जाए, तो परमिश और उससे भी छुडाने के लिए सामर्थी परमिश और हम परमिश और को धनवाद देते हैं, और जितने भाई बैन इस वीडियो को देख रहे हैं, देखेंगे, उस जादा से जादा शेयर करें, ता परमिश और आप से भी कोई इस बचन के दोरा आशिश देने पाए, गोन बलेश यह हो,